हमने dual nature of radiation and matter जो चैप्टर स्टार्ट किया था, ओके, उसमें हमने ये नोटिस किया कि लाइट के अलग अलग फिनोमिनॉन है जिसमें radiation जो है वो matter से इंटरेक्ट करता है, radiation matter से इंटरेक्ट होता है और अलग अलग फिनोमिनॉन हमको देखने को मिलते हैं। तो उसमें से एक फिनोमिनॉन था हमारा photo electric effect, photo electric effect, ठीक है, जो हमने इस चैप्टर में हम जो है जिसकी स्टडी करने वाले हैं। इस इफेक्ट, ये इफेक्ट होता कैसा है, हमने इसका इंट्रोडक्शन देखा था, मैं थोड़ा सा रिवाइज और कर देता हूँ कि एक स्पेशल टाइप का मटेरियल होता है, ओके, ये मटेरियल का शीट है, और जब हम एक पर्टिकुलर वेवलेंथ की लाइट इसके ऊपर इंसिडेंट करते हैं, radiation इंसिडेंट करते हैं, तो ये radiation ये सरफेस एब्जॉर्ब कर लेता है, एब्जॉर्ब कर लेता है और हमको इस सरफेस पे से इलेक्ट्रॉन एमिट होना स्टार्ट होते हैं। ओके, तो इस तरह का फिनोमिनॉन इस प्रोसेस में होता है। ओके, तो इसे हम फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कहते हैं कि जिसमें से इमिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है, किसकी वजह से, जब लाइट उसके ऊपर इंसिडेंट होती है तो। ओके, इस तरह का ये फिनोमिनॉन है। अब हम इससे रिलेटेड जो है, इसी फिनोमिनॉन से रिलेटेड कुछ टर्मिनोलॉजी देखेंगे। ओके, तो जो मटेरियल ऐसा इफेक्ट शो करता है उसे हम फोटो इलेक्ट्रिक मटेरियल कहते हैं। उसे हम क्या कहते हैं, फोटो इलेक्ट्रिक मटेरियल। ठीक है, नेचुरली कुछ मटेरियल ऐसे हैं जो ये इफेक्ट शो करते हैं तो उसे हम फोटो इलेक्ट्रिक मटेरियल कहते हैं। इसके अलग-अलग एग्जाम्पल है, जैसे जिंक है, कैडमियम है, उसके बाद मैग्नीशियम है, तो अलग-अलग तरह के मटेरियल है जो नेचुरली ये फिनोमिनॉन ऑकर करते हैं, ये फिनोमिनॉन शो करते हैं, तो उसे हम फोटो इलेक्ट्रिक मटेरियल कहते हैं। ओके, उसके बाद जो है हम ये देखेंगे कि फोटो इलेक्ट्रॉन किसे कहेंगे हम, फोटो इलेक्ट्रॉन किसे कहेंगे। अब ये जो इलेक्ट्रॉन निकले हैं ये फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट की वजह से निकले हैं। ओके, और जब हमने इसके ऊपर लाइट, लाइट इंसिडेंट किया, ये एब्जॉर्ब हुआ, इलेक्ट्रॉन का एमिशन हुआ, ये इलेक्ट्रॉन इस सरफेस से एमिट हो रहे हैं, इसलिए हम इस इलेक्ट्रॉन को फोटो इलेक्ट्रॉन कहेंगे। ओके, मतलब ऐसे इलेक्ट्रॉन जो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में हमको मिलते हैं सरफेस पर से। ओके, तो उसे हम फोटो इलेक्ट्रॉन कहेंगे। उसके बाद हम देखते हैं photo current. Photo current, photo current किसे कहेंगे हम कि ये सरफेस पर से इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं, अब अगर ये इलेक्ट्रॉन किसी कंडक्टर में से फ्लो होते हैं, अगर ये कंडक्टर है इसी, इस इलेक्ट्रॉन को हमने किसी ज़रिए से इस इलेक्ट्रॉन, इस कंडक्टर में इंटर कर दिया और इसमें से वो फ्लो हो रहे हैं, इनका उसके अंदर, इस कंडक्टर के अंदर फ्लो हो रहा है, जिसकी मदद से क्या बन रहा है, करंट बन रहा है। तो इस करंट को हम कहेंगे फोटो इलेक्ट्रॉन, फोटो करंट। इस करंट को हम कहेंगे फोटो करंट। ओके, तो फोटो इलेक्ट्रॉन के ज़रिए बनने वाले करंट को हम फोटो करंट कहते हैं। ओके, उसके बाद नेक्स्ट देखेंगे हम threshold frequency. Threshold frequency, threshold frequency क्या होती है वो हम समझते हैं। ओके, तो लाइट जो होती है हमारी, उसका जो कैरेक्टरिस्टिक्स होता है वो उसकी एनर्जी होती है। मतलब कैरेक्टरिस्टिक्स मतलब क्या कि इस लाइट की, इस जो हमारे पास जो radiation है उसकी एनर्जी कितनी है उस पर डिपेंड करता है, वो उसका कैरेक्टर होता है। वो उस, वो आते हैं कि इसका आइडेंटिफिकेशन क्या है, इसको हम लाइट को, radiation को किस तरह आइडेंटिफाई करते हैं, तो उसकी एनर्जी जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट पैरामीटर होता है किसी भी radiation के लिए। ओके, तो हम ये देखेंगे कि ये energy H into nu, energy का फार्मूला होता है एच इंटू न्यू। एच जो है यहाँ पर प्लैंक कांस्टेंट है, न्यू जो है तो फ्रीक्वेंसी है। एच जो है तो प्लैंक कांस्टेंट जिसकी वैल्यू फिक्स होती है और न्यू जो है तो फ्रीक्वेंसी है। ठीक है, तो कोई भी radiation की एनर्जी जो है वो इन दो चीज़ों पर डिपेंड है, एच पर और न्यू पर। जबकि एच जो है तो कांस्टेंट है, तो मतलब अगर एनर्जी वैरी हो रही है तो मतलब न्यू वैरी हो रहा है, न्यू मतलब फ्रीक्वेंसी। तो कोई भी radiation की जो कैरेक्टरिस्टिक्स है उसकी एनर्जी के ज़रिए रिप्रेजेंट किया जाता है और फ्रीक्वेंसी के ज़रिए रिप्रेजेंट किया जाता है। क्यों? क्योंकि एच प्लैंक कांस्टेंट है तो हम कोई भी radiation को उसकी एनर्जी से या फिर उसकी फ्रीक्वेंसी से पहचानते हैं। ठीक है, तो अब हम बात कर रहे हैं थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी की। तो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी एक ऐसी फ्रीक्वेंसी है कि जिसकी मदद से हमको फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन देखने को मिलता है। जैसे अब ऐसा ज़रूरी तो नहीं है कि कोई भी लाइट से जो है, कोई भी radiation अगर हम इस मटेरियल पे इंसिडेंट करते हैं तो उससे हमको फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट मिलेगा, ऐसा ज़रूरी नहीं है। तो होता क्या है, क्या इसकी लिमिटेशन है, क्या इसकी कंडीशन है कि अगर हम फ्रीक्वेंसी को मिनिमम वैल्यू लेते हैं, कुछ मिनिमम वैल्यू पर हम जो है तो फ्रीक्वेंसी एक पर्टिकुलर मटेरियल पे इंसिडेंट करना शुरू करते हैं। फ्रीक्वेंसी हमने लिया, मिनिमम फ्रीक्वेंसी है और हमने इसके ऊपर इंसिडेंट करना शुरू किया। ये मटेरियल फोटो इलेक्ट्रिक मटेरियल है, ये मटेरियल फोटो इलेक्ट्रिक मटेरियल है। ओके, अब हम क्या कर रहे हैं, इसके ऊपर सबसे कम हमारे पास जो फ्रीक्वेंसी है वो फ्रीक्वेंसी की लाइट इसके ऊपर इंसिडेंट कर रहे हैं, ठीक है। तो हमको फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट नहीं मिला। ओके, फिर अब हम क्या करते हैं, फ्रीक्वेंसी इंक्रीज करते जाते हैं, मतलब हम ऐसी radiation हम इसके ऊपर इंसिडेंट करेंगे कि इसकी फ्रीक्वेंसी इंक्रीज हो रही है, ऐसी हम चेंज करते जाएँगे, अलग-अलग radiation लेते जाएँगे जिसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ रही है। तो हमने पहले के कंपेयर में अब फ्रीक्वेंसी बढ़ा दी, तब भी हमको फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट नहीं मिला, फिर बढ़ाई तब भी नहीं मिला, फिर बढ़ाई तब भी नहीं मिला, फिर एक अब हमने बढ़ाई तो क्या हुआ कि अब हमको फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट मिल गया। ओके, तो मतलब एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी के नीचे हमको फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट देखने को नहीं मिलता है, लेकिन जैसे ही हमने उस पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी पे पहुँच जाते हैं तो हमको फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट मिलता है। और इसके बाद अगर हम और फ्रीक्वेंसी इंक्रीज करेंगे तो तब भी हमको फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट देखने को मिलेगा। ओके, तो ऐसी फ्रीक्वेंसी को हम थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी कहते हैं। मतलब एक ऐसी मिनिमम फ्रीक्वेंसी है जिसकी वजह से और जिस पर जो है हमको फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट देखने को मिलता है, उसके नीचे फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट हमको देखने को नहीं मिलता है और उसके ऊपर हमको देखने को मिलता है। ओके, तो ये मिनिमम फ्रीक्वेंसी है, ऐसी फ्रीक्वेंसी जिसके अबो अगर इससे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी होती है तो हम फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट ऑब्जर्व कर सकते हैं, हमको देखने को मिलता है, और उससे नीचे हो तो नहीं मिलता है। उस फ्रीक्वेंसी को हम फोटो इलेक्ट्रिक थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी कहते हैं, उस फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट की थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी कहते हैं। और ये थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी पर्टिकुलर मटेरियल के लिए फिक्स होती है, ये डिपेंड करता है मटेरियल पे, मटेरियल टू मटेरियल ये थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी वैरी होती है। ओके, इस तरह जो है तो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी की डेफिनेशन रहेंगी। उसके बाद अब ये थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी की वजह से जो फोटोन के पास एनर्जी है, फोटोन मतलब लाइट के पास, ओके, इसके भी बारे में हम पढ़ेंगे फोटोन क्या है। तो, तो फोटोन जो है तो हम लाइट को कहते हैं जनरली। तो फोटोन के पास जो एनर्जी है वो एच इंटू न्यू नॉट हो जाएँगी। तो मतलब इतनी एनर्जी लग रही है उसको किसके लिए, इलेक्ट्रॉन को सरफेस को छोड़ने के लिए। सरफेस को ये छोड़ रहा है और बाहर आ रहा है तो इसको इतनी एनर्जी लग रही है। इस एनर्जी को कहते हैं वर्क फंक्शन, इस एनर्जी को कहते हैं वर्क फंक्शन। मतलब वर्क फंक्शन क्या है, जो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी के ज़रिए बनने वाली जो एनर्जी है उसे हम वर्क फंक्शन कहते हैं, इसको फाई से डिनोट करते हैं। ओके, तो ये सारी टर्मिनोलॉजी हमने फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट से रिलेटेड देखी। ठीक है, सबसे पहले हमने क्या देखा कि भाई फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट किस तरह होता है, उसके बाद फोटो इलेक्ट्रिक मटेरियल, उसके बाद फोटो इलेक्ट्रॉन, जो इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं उसे हम फोटो इलेक्ट्रॉन कहते हैं। वो अगर करंट बन जाए, किसी कंडक्टर में से फ्लो हो तो उसे हम फोटो करंट कहते हैं। उसके बाद फिर थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी देखे हमने कि भाई ऐसी फ्रिक्वेंसी, मिनिमम फ्रिक्वेंसी जिस जिस पर जो है तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट देखने को मिलता है, उससे नीचे नहीं मिलता है, उसे हम थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी कहते हैं। और उस थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी के ज़रिए जो एनर्जी बनती है उसे हम उस फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के लिए वर्क फंक्शन कहते हैं। ठीक है, ये सारी चीज़ें इससे रिलेटेड है।